खबर सतना से है, जहां सतना जिले में कुपोषण से जुड़ा एक बड़ा मामला सामने आया है। यहां सात साल की एक बच्ची का वजन सिर्फ सात किलोग्राम है। जी हां, सिर्फ सात किलो। उसे डायबिटीज भी है। बच्ची के पास ना तो मां का आंचल है ना पिता का साया। हालात और सिस्टम दोनों की मारी इस बच्ची पर अब सीएम शिवराज सिंह चौहान की नजर पड़ी है। सरकार ने आनन फानन में जांच के आदेश दिए तो CDPO सुपरवाइजर और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की लापरवाही सामने आई। CDPO सुपरवाइजर को निलंबित कर दिया गया है, वहीं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को बर्खास्त कर दिया गया है। बच्ची की मौसी सीमा ने बताया, सोमवती जब मां के पेट में थी तब उसके पिता को मां का ख्याल रखना चाहिए था। ख्याल रखना तो दूर, वो गर्भवती पत्नी को छोड़कर ही चला गया। बाद में किसी और के साथ रहने लगा। सोमवती दो तीन साल की रही होगी तब माँ ने उसका ख्याल रखना चाहिए था, लेकिन वो भी उसे छोड़कर चली गई। बेसहारा बच्ची को मैंने आसरा दिया, तब से मेरे पास ही रहती है। मैं मेहनत मजदूरी करके पेट पालती हूँ, लेकिन इतना ही नहीं कमाती कि उसे अच्छी खुराक दे सकूं। बच्ची की हालत देखकर मेरा दिल भी रोता है। बच्ची की तबीयत दो महीने पहले ज़्यादा बिगड़ने लगी तो मौसी सीमा ने उसे मझगांव के सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया। यहां से बच्ची की गंभीर हालत को देखते हुए जिला अस्पताल में पीकू वार्ड में भेजा गया। यहां इलाज के दौरान हुई जांचों में जो सामने आया उससे सबको हैरत में डाल दिया। जानकारी सीएम दफ्तर तक पहुंची। सीएम ने आनन फानन में जांच के आदेश दिए और बच्चे की इलाज के लिए उसे पूरी तरह की सेहतमंद बनाने के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री के निर्देश पर high level inquiry team Satna पहुंची। महिला एवं बाल विकास की अतिरिक्त संचालक की टीम के साथ आंगनबाड़ी केंद्रों का औचक निरीक्षण कर व्यवस्थाएं देखी और परियोजना के तहत चल रहे कामकाज का जायजा लिया। इस दौरान उनका फोकस चित्रकूट परियोजना के कार्य क्षेत्र में कुपोषित पाई गई बालिका पर रहा, लिहाजा वे उसके घर पर भी गईं और टीम ने अस्पताल पहुंचकर उसका हालचाल भी जाना। संबंधित बाल विकास परियोजना चित्रकूट एक की परियोजना अधिकारी भागवती पांडे को कलेक्टर अनुराग वर्मा के प्रस्ताव पर कमिश्नर रीवा संभाग अनिल सुचारी ने निलंबित कर दिया है। CDPO को मुख्यालय में नहीं रहने, योजनाओं की सतत मॉनिटरिंग एवं निगरानी नहीं करने और परियोजना क्षेत्र में आईसीडीएस की सेवाओं का लाभ उचित ढंग से नहीं पहुंचाने का दोषी पाया गया। उन्होंने डीपीओ कार्यालय सतना से अटैच किया गया है। उनके स्थान पर सहायक संचालक राजेंद्र बांगरे को चित्रकूट परियोजना का जिम्मा सौंपा गया है। इसी मामले में कलेक्टर ने क्षेत्र की सुपरवाइजर तत्कालीन पर्यवेक्षक सेक्टर चित्रकूट एक प्रीति पांडे को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है। अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर के एल सूर्यवंशी और प्रभारी अधिकारी पीआईसीयू डॉक्टर संदीप द्विवेदी की संयुक्त मेडिकल रिपोर्ट के अनुसार बच्ची को बाल गहन चिकित्सा इकाई में भर्ती कर 24 घंटे निगरानी रखी जा रही है।
साइडिंग स्कूल के अनुसार रेगुलर इंसुलिन, ब्लड शुगर की भी मॉनिटरिंग करने के साथ उसका सपोर्टेड इलाज शुरू किया गया है। डॉक्टरों के मुताबिक बच्ची की स्थिति फिलहाल स्थिर अवस्था में है। जब वह भर्ती कराई गई थी तब उसका शुगर लेवल 755 था, लेकिन सोमवार की दोपहर हुई जांच में बिना इंसुलिन दिए गया स्तर 90 मिलीग्राम पाया गया है। उसे डाइट चार्ट के अनुसार खाना दिया जा रहा है। जुवेनाइल टाइप वन डायबिटीज है, इसे निगरानी में कंट्रोल कर रहे हैं। कलेक्टर अनुराग वर्मा ने बताया कि कुपोषण का मामला संज्ञान में आने के बाद बालिका को बेहतर इलाज के लिए जिला अस्पताल की पीकू यूनिट में भर्ती कराया गया है। यहाँ मेडिकल टीम के उसके स्वास्थ्य की निगरानी कर रही है। इस मामले में लापरवाही पर CDPO तथा सुपरवाइजर को निलंबित कर दिया गया है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की भी सेवा समाप्त कर दी गई है। बालिका के स्वास्थ्य के मामले में मुख्यमंत्री बेहद संजीदा हैं और वे उसकी सेहत की जानकारी लगातार ले रहे हैं।